नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में हम चर्चा करेंगे पेगासस सॉफ्टवेयर के बारे में। ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो मोबाइल फोन पर जासूसी करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और रिसेंटली कुछ ऐसे आरोप लगे हैं दुनिया की कई सरकारों पर कि वो जर्नलिस्ट और एक्टिविस्ट्स के फोन पर इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से जासूसी कर रही है। 18 जुलाई को एमनेस्टी इंटरनेशनल और पेगासस प्रोजेक्ट, जो कि दुनिया के कई मीडिया ग्रुप्स का एक जॉइंट प्लेटफॉर्म है, उसने मिलकर ये न्यूज़ जारी करी कि इजरायल के एनएसओ कंपनी के द्वारा बनाए गए पेगासस का इस्तेमाल अभी भी कई एक्टिविस्ट, जर्नलिस्ट और पॉलिटिकल लीडर्स पर जासूसी करने के लिए इस्तेमाल में किया जा रहा है। इस प्रोजेक्ट की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर के 40,000 मोबाइल नंबर्स को जासूसी के लिए टारगेट किया गया पेगासस के द्वारा, जिसमें से करीब 1600 नंबर्स को ये लोग आइडेंटिफाई कर पाए कि ये मोबाइल नंबर इस व्यक्ति का है। उसमें कई प्रोमिनेंट लोग हैं, दुनिया के कई देशों के लोग हैं, भारत के भी लगभग 300 लोग इस लिस्ट में शामिल पाए गए हैं, जिनमें से 40 जर्नलिस्ट हैं, बहुत सारे एक्टिविस्ट हैं और इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार 2 मिनिस्टर्स और 3 ऑपोजिशन लीडर्स भी हैं। तो भारत सरकार के लिए और हमारे देश के लिए ये एक चिंता का विषय होना चाहिए कि न केवल जर्नलिस्ट बल्कि मिनिस्टर्स के फोन को भी टारगेट किया जा रहा है जासूसी के लिए। अब आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप Unacademy ऐप पर मुझे इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं। अन्य सभी जगह मेरा हैंडल महिपाल राठौड़ है। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर मिल जाएगा। अब भारत से जिन लोगों के मोबाइल नंबर इस लिस्ट में शामिल थे उनमें से कई जर्नलिस्ट हैं, 40 जर्नलिस्ट हैं। इनमें से कई लोगों ने अपने फोन की फॉरेंसिक जांच करवाई और उसमें ये बात स्पष्ट हो गई कि हाँ, उस फोन पर हैकिंग का अटेम्प्ट किया गया था या फिर उसे हैक कर लिया गया था। अब क्योंकि पेगासस पिछले 2 साल से लगातार चर्चा में है तो एग्जाम में भी इसके ऊपर सवाल पूछे जाने की संभावना बनी रहती है, क्योंकि टेक्नोलॉजी है, साइंस एंड टेक वाले पोर्शन में इसके करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आ सकते हैं और इससे संबंधित कई सारी टर्मिनोलॉजी जो है वो आपको पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले इसके नाम को ही ले लो। पेगासस का मतलब क्या होता है? पेगासस ग्रीक माइथोलॉजी में एक उड़ने वाले घोड़े का नाम है। It is a winged horse जो कहीं पर भी उड़ के पहुंच सकता है। बहुत सारी इसकी कहानियां हैं और ऐसा कहा जाता था कि ये जहां पर धरती पे कदम रखता है वहां पर पानी का झरना फूट पड़ता था। तो जैसे ये घोड़ा उड़कर कहीं भी पहुंच सकता था, उसी प्रकार से पेगासस की पहुंच भी दुनिया के किसी भी फोन में हो सकती है। यही नाम के पीछे रीजन है। इस सॉफ्टवेयर को डेवलप किया है इसराइल की एक टेक्नोलॉजी कंपनी एनएसओ ग्रुप ने। अब ये कंपनी कहती है कि हम कभी भी अपना सॉफ्टवेयर किसी प्राइवेट कंपनी को नहीं बेचते, हम केवल सरकारी एजेंसीज को या सरकारों को अपना सॉफ्टवेयर बेचते हैं और दुनिया में 40 देश की 60 इंटेलिजेंस, मिलिट्री या लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को इस सॉफ्टवेयर का लाइसेंस दिया गया है। आपको यह भी बता दूं कि लाइसेंस बहुत ही महंगा होता है, इसकी प्राइस आपको इसकी वेबसाइट पर नहीं मिलेगी, लेकिन जो मीडिया रिपोर्ट्स आई हैं उनके अनुसार 7 से 8 मिलियन डॉलर इसका लाइसेंस की फीस होती है। तो जैसे आप कोई सॉफ्टवेयर खरीदते हैं छोटा मोटा मोबाइल पर 200-500 का, है ना, फोटोज एडिट करने के लिए, तो ये वैसा सॉफ्टवेयर नहीं है, it's a very costly software. 7-8 million में भी बहुत लिमिटेड यूज होता है, 50-100 नंबर पर आप ट्रेस कर सकते हैं, दैट्स इट। तो अगर आपको 400-500 लोगों पर जासूसी करनी है तो आपको मल्टीपल लाइसेंसेस खरीदने पड़ेंगे। एनीवेज, एनएसओ ने कभी भी अपने क्लाइंट्स का नाम या किस देश को इन्होंने सॉफ्टवेयर बेचा है इसके बारे में कोई जानकारी पब्लिक नहीं करी है, लेकिन एक बार इनको ये जानकारी बाहर बतानी पड़ गई थी क्योंकि व्हाट्सएप ने इन पर केस कर दिया था। अमेरिका की एक अदालत में वो केस अभी भी चल रहा है, 2019 में उन्होंने वो केस किया था। उस केस में इनको ये जानकारी देनी पड़ी थी कि 40 देशों को हमने ये सॉफ्टवेयर बेचा है, 60 एजेंसीज इसको खरीद चुकी हैं। अभी रिसेंट में पेगासस प्रोजेक्ट ने जब एनएसओ ग्रुप से पूछा कि ये जो इतने हजार फोन नंबर की लिस्ट है क्या ये सभी फोन हैक हुए थे, तब भी एनएसओ ग्रुप ने बस यही बताया है कि केवल फोन नंबर का एक लिस्ट में आना ये नहीं बताता कि ये फोन हैक हुए हैं, लेकिन हाँ ये जरूर हो सकता है कि ये डेटा टारगेट करने के लिए इस्तेमाल किया गया हो। तो ये डेटा इकट्ठा किया गया है, इसका पर्पस क्या था, इसका मकसद क्या था वो हमें नहीं पता। हो सकता है कि पेगासस को जो यूज करते हैं उन देशों ने या उन कंपनीज ने इस लिस्ट का इस्तेमाल किया हो, बट हमें इसके बारे में जानकारी नहीं है, ऐसा एनएसओ कंपनी का अभी कहना है। लेकिन पेगासस प्रोजेक्ट ने अपने स्तर पर इनमें से कई फोन नंबर्स का फॉरेंसिक एनालिसिस कराया, जिनमें 10 इंडियन फोन्स भी शामिल थे, जिसमें यह बात पता चली कि इन सभी पर पेगासस का हमला करने की कोशिश या तो करी गई या फिर सक्सेसफुली पेगासस ने उन फोन्स को ब्रीच कर दिया, उन पर जासूसी करी गई। वैसे तो पेगासस के बारे में दुनिया में पहली बार एक मामला 2016 में सामने आया था यूएई में, लेकिन बहुत बड़े स्तर पर इसकी चर्चा 2019 में हुई थी जब पेगासस ने व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हुए लोगों का फोन हैक किया था। उस समय व्हाट्सएप, जो कि फेसबुक की कंपनी है, उसने अपने स्तर पर कई लोगों को ये मेल भेजा था कि शायद आपका फोन व्हाट्सएप के माध्यम से हैक किया गया है, तो प्लीज आप सतर्क रहें। और इसके बाद 2019 में भी बहुत चर्चा में रहा था ये केस, भारत सरकार को भी इस पर स्पष्टीकरण देना पड़ा था क्योंकि उस समय भारत में भी कई जर्नलिस्ट और ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट के फोन्स को हैक करने की बात सामने आई थी। और व्हाट्सएप ने अपने स्तर पर यह बात बिल्कुल कंफर्म कर दी थी कि पेगासस सॉफ्टवेयर व्हाट्सएप के माध्यम से इन लोगों के फोन पर भेजा गया था। इन आरोपों के जवाब में उस समय भारत के गृह मंत्रालय ने ऑफिशियली ये स्टेटमेंट दिया था कि भारत सरकार के पास ये पावर है according to information technology act 2000 कि सरकार किसी भी मैसेज को इंटरसेप्ट कर सकती है, उसको मॉनिटर कर सकती है और उसको डिक्रिप्ट कर सकती है। तो अगर कोई भी मैसेज इलेक्ट्रॉनिकली भेजा जा रहा है, कोई भी इंफॉर्मेशन जनरेट, ट्रांसमिट, रिसीव या स्टोर करी जा रही है किसी भी कंप्यूटर पर, तो देश की एकता और अखंडता और सुरक्षा को देखते हुए, friendly relations with foreign states को देखते हुए या किसी भी प्रकार के हिंसा को भड़कने से रोकने के लिए सरकार मैसेजेस को इंटरसेप्ट कर सकती है और ये पावर सरकार के पास आता है सेक्शन 69 ऑफ द आईटी एक्ट. तो कुल मिलाकर भारत सरकार ने उस समय क्लियर रूप से, स्पष्ट रूप से पेगासस इस्तेमाल करने के बारे में कुछ नहीं कहा था, ना तो कोई खंडन किया, ना ही उन्होंने ये एक्सेप्ट किया कि हम पेगासस का इस्तेमाल करते हैं। केवल ये बात कही कि सरकार के पास अथॉरिटी है कि वो किसी भी प्रकार के डिजिटल मैसेज को इंटरसेप्ट कर सकती है।
और ये काम देश की 10 एजेंसियों के पास है, जिनमें intelligence bureau, narcotics control bureau, enforcement directorate, CBDT, DRI, CBI, NIA, raw, directorate of signal intelligence और कमिश्नर ऑफ पुलिस दिल्ली। ये 10 एजेंसियां हैं जो इन इस प्रकार के मैसेजेस को इंटरसेप्ट करती हैं इस कानून के तहत। अब आज जो ये आरोप लगे हैं फिर से, इन पर भारत सरकार ने क्या कहा, तो देखो भारत सरकार की तरफ से ऑफिशियली इसके बारे में अभी कोई टिप्पणी नहीं करी गई है। कल से जो स्क्रीनशॉट एक शेयर किया जा रहा है कि ये गवर्नमेंट का स्टेटमेंट है, ये बेसिकली पेगासस प्रोजेक्ट के जर्नलिस्ट को भारत सरकार ने जवाब दिया था। कोई भी रिपोर्ट छपती है तो पत्रकार क्या करते हैं, सरकार को भी क्वेश्चन पूछते हैं, तो उसका जो जवाब आया था वो उन्होंने यहाँ पर शेयर किया है। तो ये वाला जो जवाब है, ये सरकार ने इसमें यही बात कही है बेसिकली कि 2019 में हमें जो कहना था हमने कह दिया, और वो सेम बातें हैं, इन सवालों में कुछ भी नया नहीं है। जो रिसेंटली अभी जो रिपोर्ट्स आई है उनके बारे में गवर्नमेंट का ये कहना है कि ये पूरी तरह से सही नहीं है, इनमें सही फैक्ट्स का इस्तेमाल नहीं किया गया है। और पेगासस भारत सरकार इस्तेमाल करती है या नहीं करती या भविष्य में करना चाहती है, इसके बारे में भी कुछ बात नहीं कही गई है। एक आरटीआई के बारे में यहाँ पर सरकार ने कहा है कि एक आरटीआई फाइल करी थी, उसमें हमने सारे जवाब दे दिए थे। तो वो आरटीआई के जवाब में भी भारत सरकार ने उस समय यही बताया था कि पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिस सीपीआईओ जो होता है उसके पास कोई जानकारी नहीं है कि भारत सरकार ने पेगासस खरीदा है या नहीं। तो इस पर कोई स्पष्ट जवाब भारत सरकार ने नहीं दिया है, तो हमें नहीं पता कि इंडियन गवर्नमेंट पेगासस यूज करती है या नहीं करती। पेगासस का सबसे पहले पब्लिक डोमेन में नाम आया था 2016 में, मतलब मीडिया में नाम आया था, जब यूएई के ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट अहमद मंसूर के फोन पर पेगासस के माध्यम से जासूसी करी गई थी। उसके बाद कुछ मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस ने जब तहकीकात करी तो पता चला कि पेगासस 45 कंट्रीज में उस समय इस्तेमाल किया जा रहा था। 33 ऑपरेटर्स थे। ऑपरेटर का मतलब वो एजेंसी जो इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल लोगों पर जासूसी करने के लिए, सर्वेलेंस करने के लिए कर रही है। लेकिन ये सर्वेलेंस करी कैसे जाती है? आप और मैं फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमारे फ़ोन में कोई जेम्स बॉन्ड आकर ये सॉफ्टवेयर डाल जाता है क्या? नहीं। इसके लिए ये टेक्नोलॉजी कंपनी क्या करती है, मोबाइल के सॉफ्टवेयर की खामियों का फ़ायदा उठाया उठाती हैं। तो मोबाइल में जो सॉफ्टवेयर होते हैं, जैसे अगर आप एंड्रॉयड डिवाइस यूज़ करते हैं तो उसके अंदर एक सॉफ्टवेयर होता है एंड्रॉयड का जो भी वर्जन है, या एप्पल का फ़ोन है तो फिर उसके अंदर आईओएस सॉफ्टवेयर होता है। उन सॉफ्टवेयर में कुछ कमियां होती है जिनको जीरो डे वल्नरेबिलिटी कहा जाता है, यानी जिस दिन वो सॉफ्टवेयर लॉन्च हुआ उसी दिन से उसमें वो कमी रह गई थी, और ये कमी सॉफ्टवेयर को डेवलप करने वाली कंपनीज अभी तक पकड़ नहीं पाई है। आमतौर पर क्या होता है कि अपडेट्स आती हैं तो उन अपडेट्स में ये कमियां पूरी कर दी जाती हैं, इनको सही कर दिया जाता है, लेकिन कुछ कमियां ऐसी हैं जो अपडेट्स में भी सही नहीं करी जाती, और इनका फायदा ये एनएसओ जैसी कंपनी ने उठा उठाया पेगासस सॉफ्टवेयर बनाने के लिए। इसको एक एग्जाम्पल के साथ आप समझ सकते हो। मान लो आपने अपना एक नया घर बनाया, उस घर में आपने मजबूत दरवाजे, खिड़कियां सब कुछ लगा दिया, लेकिन एक खिड़की है जो कमजोर है। अब आपको भी नहीं पता कि वो कमजोर खिड़की रह गई, कहीं पर घर बनाने वाले कारीगर ने या कारपेंटर ने उसमें थोड़े से डिफेक्ट छोड़ दिए। तो अब कंपनी जो बना रही है सॉफ्टवेयर उसे पता है कि ये खिड़की कमजोर है, तो वो उसी खिड़की को टारगेट करते हैं, उसी को तोड़ के चोर अंदर आता है। वैसे ही ये पेगासस सॉफ्टवेयर इस वल्नरेबिलिटी का फायदा उठाता है। तो अब फायदा उठाने के लिए वेक्टर का इस्तेमाल किया जाता है। वेक्टर क्या होता है? जैसे बीमारियों को स्प्रेड करने वाले वेक्टर होते हैं। मलेरिया का वेक्टर क्या होता है? मच्छर, एनोफिलीज, फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो। वैसे ही यहाँ पर लिंक्स भेजे जाते हैं। बेस्ड ऑन द वेक्टर दो प्रकार से पेगासस को मोबाइल फोन में भेजा जा सकता है, वन क्लिक वेक्टर या Zero-Click vector. One click vector में बहुत ही सिंपल सी चीज है, आपके मोबाइल पे एक मैसेज आएगा या ईमेल आएगा, उसमें एक लिंक होगा, आप उस लिंक पर अगर क्लिक करेंगे तो ये जो सॉफ्टवेयर है ये आपके फ़ोन पर आ जाएगा और उसको एक्सेस मिल जाएगा। तो इसीलिए आपको हमेशा कहा जाता है कि कभी भी अननोन ईमेल या मैसेजेस पर आए लिंक्स पर क्लिक मत कीजिए। फिर ये जो लिंक है ये पेगासस के सॉफ्टवेयर से कनेक्ट कर देता है और एक वेबसाइट होती है एनोनिमाइजर, जिसके थ्रू आपका फ़ोन हैक किया जाता है। अब अगर एनोनिमाइजर को पता चल गया कि फ़ोन के अंदर वो कमी है, वो कमज़ोर खिड़की उसे मिल जाती है, तो वो तुरंत उस खिड़की को तोड़ के अंदर घुस जाता है। अगर वो खिड़की उसे नहीं मिलती तो फिर वो नॉर्मल वेब पेज पर ले जाएगा आपको। मान लो एक लिंक आया कि टी शर्ट पर फिफ्टी परसेंट ऑफ, तो आपको वो उस वेब पेज पर ले जाएगा जहां आपको टी शर्ट पर फिफ्टी परसेंट की सेल नजर आ रही होगी। तो आपको कुछ भी गड़बड़ नहीं लगेगी, सारा काम बैकग्राउंड में हो जाता है। लेकिन ये तरीका तो अब पुराना हो गया है। अब एक नया तरीका आया है सॉफ्टवेयर को टारगेट करने का, वो है Zero-Click वेक्टर। तो नाम से ही स्पष्ट है कि बिना कोई क्लिक किए, बिना किसी लिंक को खोले आपके फोन में पेगासस आ जाएगा। और ये कैसे होता है? पुश मैसेजेस के माध्यम से। देखो पुश नोटिफिकेशन क्या होता है, आप अक्सर अपने मोबाइल फोन में जब ब्राउजर का इस्तेमाल करते हो तो कई वेबसाइट्स आपको कहती हैं कि नोटिफिकेशन ऑन कर लो। एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स बना हुआ आता है जिसमें आपसे ओके दबाने के लिए प्रॉम्प्ट किया जाता है आपको। तो अगर आपने कई वेबसाइट्स में ये ऑन कर रखा है तो उनके माध्यम से भी, उन पुश नोटिफिकेशंस के माध्यम से ही ये लिंक फोन में पहुंच जाएगा। और एक ऐसा ही वल्नरेबिलिटी, एक ऐसी ही कमी व्हाट्सएप में थी जिसमें क्या होता था कि व्हाट्सएप का जो वॉइस कॉलिंग फीचर है उसके माध्यम से पेगासस लोगों के मोबाइल तक पहुंचाया जा रहा था। तो आपके फोन पर एक वॉइस कॉल आया व्हाट्सएप का, अननोन नंबर है, आप उसे उठाते भी नहीं है, वो मिस कॉल हो जाता है, लेकिन उस मिस कॉल में ही कुछ ऐसा डेटा आपके फोन में पहुंच जाता था जो पेगासस को इंस्टॉल कर देगा। अब वो कैसे आता था ये मुझसे भी मत पूछना, अगर मुझे पता होता तो मैं एनएसओ चला रहा होता। लेकिन व्हाट्सएप में कहीं ना कहीं एक बैकडोर था, एक कमजोर खिड़की थी जिसका पता इन एनएसओ वालों को लग गया और इसका फायदा उठाकर इन्होंने कई लोगों के फोन में ये पेगासस सॉफ्टवेयर पहुंचा दिया। इसीलिए व्हाट्सएप ने एनएसओ पर केस किया था और ये 2019 की बात है और ये केस अभी भी चल रहा है, लंबित है। 2020 में इसकी परमिशन मिली थी कोर्ट के द्वारा कि इसको प्रोसीड किया जाए आगे, और अभी तक इस पर फैसला नहीं आया है। अब मान लो कि वन क्लिक या Zero-Click वेक्टर से ये पेगासस किसी के फ़ोन में इंस्टॉल हो गया, तो ये करता क्या है?
ये फ़ोन का सारा डेटा पेगासस इंस्टॉल करने वाले व्यक्ति को या उस हैंडलर को भेज सकता है। तो पहली बात, आपका कोई भी कॉन्वर्जेशन इसमें रिकॉर्ड हो सकता है, आप किससे बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं, पूरी कॉल की रिकॉर्डिंग उस व्यक्ति तक पहुंच सकती है जिसके पास फ़ोन का एक्सेस है। फ़ोन की जीपीएस लोकेशन शेयर करी जा सकती है। कुछ भी आप टाइप कर रहे हैं, जो भी चीज़ आप टाइप कर रहे हैं, जो की स्ट्रोक्स होते हैं उनको लॉग करा जाता है। तो कोई भी टेक्स्ट मैसेज, कोई ईमेल, आपका कॉल, पर्सनल डेटा जैसे कि पासवर्ड्स, कॉन्टैक्ट्स, ये सब कुछ फ़ोन में पेगासस स्टोर कर लेगा। इनफैक्ट बायोमेट्रिक इंफॉर्मेशन, जैसे कि आप लोग अंगूठों का इस्तेमाल करते हैं या फेस अनलॉक का इस्तेमाल करते हैं फ़ोन में, वो जानकारी भी फ़ोन से निकाली जा सकती है। कुल मिला के आपके फ़ोन में आप जो भी कर रहे हैं वो किसी दूसरे व्यक्ति को पता चल जाएगा। और पेगासस का जो लेटेस्ट वर्जन है उसमें क्लाउड से भी डेटा को हैक किया जा सकता है, क्योंकि अभी तक ऐसा माना जाता था कि अगर आप अपनी चीज़ों को क्लाउड में सेव कर रहे हैं, फ़ोन के मेमोरी में सेव ही नहीं करते, तो आप इससे बच जाएंगे। लेकिन अब इसका भी तोड़ पेगासस ने निकाल लिया है, ऐसा बताया जा रहा है। और टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को भी ये बाईपास कर देता है। दुनिया में सबसे सेफ तरीका लॉगिन करने का टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन होता है, उसको भी अब बाईपास करा जा सकता है पेगासस के द्वारा, ऐसा रिपोर्ट्स बता रही हैं। इस पूरे पेगासस वाले मामले से हमारे लिए एक बहुत बड़ा एथिकल डिलेमा सामने आता है। पहली बात कि अगर भारत सरकार पेगासस का इस्तेमाल कर रही है और लोगों पर जासूसी कर रही है तो डेफिनेटली सरकार के पास अधिकार है कि वो नागरिकों के द्वारा जनरेट किए गए मैसेजेस को इंटरसेप्ट करे अगर उनसे कोई खतरा है तो। ये भारत का कानून अधिकार देता है सरकार को। लेकिन भारत एक डेमोक्रेसी है और ऐसा इंटरसेप्शन करने के लिए अदालतों से परमिशन लेनी पड़ती है, वारंट्स लेने पड़ते हैं। बिना बताए अदालतों को, जुडिशरी की परमिशन के बिना आप डायरेक्ट इंटरसेप्ट नहीं कर सकते। That would be executive overreach. ठीक है। दूसरी बात, अगर भारत सरकार पेगासस का इस्तेमाल नहीं कर रही और ये जितने भी जर्नलिस्ट हैं जिनके फोन को हैक किया गया है, तो इसका मतलब है कि कोई विदेशी एजेंसी या कोई दूसरे देश की सरकार, अब कोई भी हो सकता है, चाइना, पाकिस्तान, अमेरिका, वो पेगासस का इस्तेमाल करके भारत के नागरिकों को टारगेट कर रहे हैं। तो ये तो भारत के लिए और भी चिंता की बात है। तो दोनों ही मामलों में हमारे लिए अच्छी बात नहीं है और इसीलिए ये मामला थोड़ा सा चिंताजनक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को लेक्चर समझ में आया। जो मैंने टर्मिनोलॉजीज बताई हैं, one click vector, Zero-Click vectors, ये सब थोड़ा याद रखना, हमारे लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है, इनको पूछा जा सकता है। पेगासस क्या है, किस फील्ड से टर्म रिलेटेड है, ये पूछा जा सकता है। तो बस इसी तरह की बेसिक बातें हैं, इनको याद रखिएगा और इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, इन दोनों ही टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगा। अगर यूपीएससी 2022 या 23 की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर भारत के बेस्ट एजुकेटर्स लाइव पढ़ाते हैं, इनसे आप पढ़िए। यहाँ पर डेली बहुत सारी स्पेशल क्लासेस होती हैं जो कंप्लीटली फ्री हैं, आप इन क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं बिना किसी चार्ज के। लेकिन अगर आप एक स्ट्रक्चर्ड मैनर में अपने कोर्स को कंप्लीट करना चाहते हैं तो फिर आप प्लस या आइकॉनिक दोनों में से किसी एक ऑप्शन को अवेल कीजिए, इन सब्सक्रिप्शंस को लीजिए। यहाँ पर आपको बेनिफिट आइकॉनिक में ज़्यादा ये मिलेगा कि पर्सनल गाइडेंस मिलेगी आपको, जीएस मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करवाई जाएगी अपने मेंटोर के द्वारा। और चाहे आप जो भी कोर्स लें, प्लस या आइकॉनिक, इन सभी में आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है अगर आप कोड यूज़ करते हैं महिपाल। ऑप्शनल के कोर्सेज भी यहाँ अवेलेबल हैं, इन कोर्सेज को आप ईएमआई ऑप्शन पर भी अवेल कर सकते हैं। उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा बिट डॉट एल वाई वाला, उस पर क्लिक करो।
वन ईयर अबाउ सब्सक्रिप्शन के साथ आपको 20 किताबों का, जीएस की किताबों का सेट फ्री में मिलेगा, इंग्लिश हिंदी जिसमें भी आप चाहें। एक्सटेंडेड वैलिडिटी अभी मिल जाएगी और प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज भी आपको फ्री में मिलेगी with one year and above subscription. ये सब तो सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट हैं। इसके अलावा हम तीन फ्री टेस्ट सीरीज चला रहे हैं जो सभी के लिए अवेलेबल है। आपको केवल इन टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करना है, एक अनलॉक कोड मांगा जाएगा, you can use this code to join. अपने प्रीलिम्स के स्कोर को इंक्रीज करो। pathfinder टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तीनों टेस्ट सीरीज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you very much for watching this, have a great day.